नमस्ते दीदी, मेरा नाम आजनेलू है मैं अधकल मंडल मैंभूम नगाटिस्टिक्से हूँ मुझे ये पता चला है कि आप अपनी फसल के लिए पंचगवे तयार कर रही है क्या आप पंचगवे बनाने का तरीका मुझे सिखाएंगी नमस्ते भाईया, मेरा नाम रामेश्वर रम्मा है और मैं निजालपुर गाओं की निवासी हूँ मैं जरूर से आपको पंचगवे तयार करना सिखाऊंगी दीदी, पर हम पंचगवे क्यों तयार करते हैं? भाईया, वो इसलिए क्योंकि पंचगवे पौधे की पोशक तत्वों को बढ़ाता है और साथ ही साथ बीच के वजन में भी विद्धी करता है दीदी, पंचगवे को बनाने में किन-किन समगरी की ज़रुरत पड़ती है? भाईया, पंचगवे में गाय का मूत्र और गोबर, घी, दही, दूद, केला, नारियल का पानी, ताडी, काला गुड़ और पानी का इस्तमाल किया जाता है अच्छा दीदी, अब पंचगवे कैसे बनाते हैं ये भी बता दीजे देखी भाईया, सबसे पहले पांच किलो गाय का गोबर लीजे और उसे आधा किलो गाय की घी के साथ मिलाईए अच्छा दीदी, पंच किलो गाय का गोबर और उसमें आधा किलो गी अच्छा दीदी, तो अब इसको अच्छे से मिला लिया, अब इस मिक्षर के साथ क्या करेंगे? भाईया, इस मिक्षर को बरतन में डाल के चार दिन के लिए छोड़ दिया जाता है जिससे की उसमें खटापन आजाता है, यानि की खमीर आजाता है बरतन में डालने के बाद, साथ ही साथ इसमें ये साफधानी भी बरती जाती है, कि इसे कपड़े से ढग दिया जाता है, ताकि उसमें चीटी या मक्खी ना घुस पाए ठीक है दिदी, इसको चार दिन के लिए छोड़ देना है, ताकि इसमें खटापन आजाये, यानि की खमीर आजाये, ये तो हम समझ गए, और इसको कपड़ा से ढखा भी रहना है लेकिन दिदी, क्या चार दिन तक इसको ऐसे ही छोड़ देंगे? नहीं नहीं भाया, इसे हमें चार दिन तक रोज तीन बार मिलाते रहना होगा अच्छा दिदी, अब तो चार दिन बीट गया, अब हम इसके साथ क्या करने वाले हैं? भाया, अब इस मिक्शर को हमें प्लास्टिक के ड्रम में डाल लेंगे प्लास्टिक अब हम तीन लीटर गव मूत्र लेंगे तीन लीटर नारियल पानी एक किलो काला गुड दो लीटर गाय का दूद दो किलो दही बारा पके हुए केले और तीन लीटर पानी प्लास्टिक अब सभी सामगरी को प्लास्टिक ड्रम में डाल लें और उसे अच्छे से मिला लें और उसे मिलाने के बाद लगभग 15 दिन के लिए छोड़ दें प्लास्टिक अच्छा दीदी ये तो बताईए क्या ड्रम में रखे इस मिश्रन को भी हमें रोज मिलाना होगा हाँ भाया इस मिश्रन को तो लगभग हम 15 दिन के लिए रखेंगे पर इसे भी हमें 4 दिन तक रोज 3 बार मिलाना होगा इसको भी अच्छे से कपड़े से ढग दिया जाएगा ताकि चीटी या मक्खी इसमें ना घुस पाए दीदी अब तो 15 दिन भी बीद गए अब हम इस मिश्रन का क्या करने वाले हैं हाँ भाया अब देखिए इस मिश्रन को एक पतला कपड़ा लेकर अच्छे से चान ले अगर मिक्स्चर गाड़ा हो तो उसमें थोड़ा पानी डाल ले और पतला करने के बाद उसे चाने ठीक है दीदी लेकिन अब चानने के बाद खेत में इसका इस्तिमाल किस प्रकार किया जाएगा भाया लगभद 2-3 लीटर एक एकर खेत पे इस्तिमाल किया जाता है लेकिन दीदी ये तो बताईए कि किस तरह की फसल पर पंचगवे का इस्तिमाल कर सकते हैं भाया इसे आप हर तरह की फसल पर इस्तिमाल कर सकते हैं वाह ये तो बहुत ही अच्छी बात है दीदी कि इसे हर तरह के फसल पर इस्तिमाल कर सकते हैं अच्छा दीदी पंचगवे इस्तिमाल करने से हमें क्या क्या फायदा मिलेगा देखी भाया पंचगवे का सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये फसल के तेजी से बढ़ने में मदद करता है लेकिन दीदी ये तो जरा बताईए कि जब अगर हम पंचगवे का इस्तमाल करेंगे तो इससे फसल उगाने में होने वाले खर्च में भी कमी आएगी क्या हाँ भाया फर्टिलाइजर इस्तिमाल करने में जितना दाम लगता था अब इन सब चीजों के इस्तिमाल से वह कम हो गया है इसको हम 6 महीन तक बिना किसी नुकसान के इस्तिमाल में ला सकते हैं दीदी पंचगवे बनाने का तरीका बताने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद भाया